हेलो थ्रियन फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया हो गए और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो फटाक से लाइक से सब्सक्राइब कर दो। चैनल में सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है तो उसे दबा देना। वीडियो पे कमेंट का बटन दिख रहा है तो जाकर एक अच्छा सा कमेंट कर देना। तुम लोग लाइक नहीं कर रहे हो तो थोड़ा सा लाइक को भी बूस्ट अप करो, क्योंकि अब जो नोबल है वो धीरे धीरे इंटरेस्टिंग होने वाली है, इतनी ज़्यादा कि क्या बताऊं। अगर कहूं तो असली नोवेल अब स्टार्ट होगी। अब हर एक वीडियो के अंदर एक ट्विस्ट होगा, हर एक वीडियो के अंदर एक सस्पेंस, हर एक वीडियो के अंदर एक सीक्रेट, कुछ ऐसा होने वाला है अब। तो आ जाओ चलते हैं सबसे पहले पिछले एपिसोड पे, क्योंकि पिछला एपिसोड काफ़ी शानदार था, जहां हमने देखा हुआ होता है कि जोयान क्वीन के साथ घूम रहा था और क्वीन जोयान के ऊपर लाइन मारने की पूरी ट्राई कर रही थी। हमने देखा था कि ऑक्शन हाउस से निकलकर क्वीन बिंगुन रैबिट को अपने हाथ में पकड़ लेती है और जॉन के साथ आगे बढ़ रही होती है। रास्ते में सभी लोग जॉन को किलिंग इंटेंट के साथ देख रहे होते हैं, जिसके बाद ये लोग चलते हुए और बात करते हुए और जॉन की जर्नी के बारे में पूछते हुए याओ किंग पैलेस पे पहुंच गए होते हैं, जिसके बाहर काफ़ी सारी भीड़ होती है। जो देखकर जॉन कहता है इतनी सारी भीड़ के बीच से मैं ना जा रहा, ये लोग जिंदा मार डालेंगे मुझे। जो देखकर क्वीन ने तुरंत ही औरे को स्प्रेड करके हंड्रेड मीटर के एरिया को खाली करा दिया था। और इसके बाद आंख बंद करते हुए जान की तरफ देखते हुए कहती थी तुम्हें जो करना है मेरे साथ कर सकते हो। तो भाई जो यान भी डर गया था कि ना ना मैं ऐसा कुछ ना कर रहा। जो देखकर क्वीन कहती तुम अभी भी उतने ही शर्मिले हो, मुझे अच्छा लगा। जिसके बाद ये याओकिंग पैलेस में आ जाते हैं, जहाँ पे एक एशियन टेम्पल जैसा प्लेस होता है, जहाँ पे वाटरफॉल था, पानी का स्प्रिंग था और बैठने की जगह थी और वहीं पे चाय बनाने के लिए भी जगह थी। जहाँ क्वीन कहती है योहानस को यहाँ पर बैठकर मेरी गोद में सिर रख के दुनिया भर की बातें सुनना पसंद था, क्या तुम भी ऐसा करना चाहोगे? जो देखकर जॉन कहता ना, ऐसे शौक ना है मुझे। जिसके बाद जॉन वहाँ मछली पकड़ता है, क्वीन जॉन को देख रही होती है और इसके बाद पता नहीं क्या होता है कि बातों ही बातों में जियोयान क्वीन को कसकर गले लगा लेता है, उसे थैंक यू कहता है। लेकिन तभी उनके बीच के मसले में बिंगयुन रैबिट अपना सिर घुसेड़ देती है और इसके बाद जॉन तुरंत ही अलग हो जाता है और कहता है मैं जाना चाहता हूँ इमोर्टल फॉरेस्ट। जो देखकर क्वीन थोड़ा सा हैरान होती है बट कहती है कि ठीक है तो मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी। जो देखकर जॉन कहता है केवल हम दोनों। जो देखकर क्वीन तुरंत ही कहती है ओह तो पतिदेव आप मेरे साथ सिंगल डेट पर चलना चाहते हैं। जो देखकर जॉन कहता है वो वो ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, हम बिंगू रैबिट को भी साथ में लेके चलेंगे। और इसके बाद एपिसोड मैंने वहीं पे एंड किया होता है, तो देखते हैं इस एपिसोड में क्या होने वाला है। तो आ जाओ, ये एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में यू किंग और ताई किंग एक दूसरे से बात कर रही होती हैं, जहाँ पे ताई किंग तुरंत ही कहती मैंने सुना था कि एम्प्रेस की डेथ हो गई, फिर वो फिर से अपेयर कैसे हो सकती है, ये वास्तव में अनबिलीवेबल है। और वो काफ़ी हैरान भी होती है। जो देखकर यू किंग तुरंत ही कहती है तुम्हें पता होना चाहिए कि अगर एक स्ट्रॉन्ग लेवल का पर्सन गिरता है तो वो एक पल में नहीं मरता, बल्कि उसे मरने में कई हजार साल लग जाते हैं। यहाँ तक कि एम्परर इमॉर्टल लेवल के वॉरियर की तो बात ही छोड़ दो, उसे डिस्ट्रॉय होने में इनफाइनाइट टाइम लगता है। लेकिन एम्परर इमॉर्टल के अपर रियलम से गॉड इमॉर्टल लेवल के साथ डिस्ट्रॉय होना और भी मुश्किल चीज़ है, यहाँ तक कि टाइम भी उन्हें डिस्ट्रॉय नहीं कर पाएगा। आखिरकार एम्परर इमॉर्टल लेवल के फर्स्ट स्टेप पर इमॉर्टल पावर केवल आपके हार्ट में मौजूद होती है, लेकिन जैसे जैसे इमॉर्टल पावर मेरिडियन, मांस, ब्लड और बोन मैरो में इकट्ठा हो जाती है, हर एक इमॉर्टल के पास अपनी जो पावर होती है वो पीक लेवल पर पहुंच जाती है और उनके पास बहुत पहले ही ठीक होने की स्ट्रेंथ आ जाती है। आखिरकार एक फाइटिंग गॉड की रिकवरी स्पीड काफ़ी खतरनाक होती है, जिसके बाद एम्परर इमॉर्टल ये एकदम डिस्ट्रक्टिव रिकवरी स्पीड रखता है और गॉड इमॉर्टल लेवल का बंदा उससे चोट पहुंचाना और भी मुश्किल बात। साथ ही एम्परर इमॉर्टल लेवल के थर्ड, थर्ड स्टेप के बंदे को ही चोट पहुंचाना काफ़ी मुश्किल होता है, क्योंकि उसकी जो इमॉर्टल पावर होती है वो हार्ट के अलावा उसके एक्यूपंचर पॉइंट तक पहुंच गई होती है। और ये एम्परर इमॉर्टल लेवल के फर्स्ट लेवल की तरह बिल्कुल नहीं होगा, बल्कि उसे स्ट्रॉन्ग इमॉर्टल्स की श्रेणी में रखा जा सकता है। आप और मैं दोनों ही एम्परर इमॉर्टल है, लेकिन एम्प्रेस ने पहले ही गॉड इमॉर्टल लेवल को ब्रेक थ्रू कर दिया है, इसलिए उसके रिकवरी के लिए हमें इतना ज़्यादा हैरान नहीं होना चाहिए। वो तुरंत ही कहती है अब हमारा आगे पीछे छिपना ज़्यादा काम नहीं आएगा, क्योंकि वियानत्यान स्टार के अंदर एंटर होना यानी क्वीन की निगरानी के बॉर्डर के अंदर एंटर हो जाना, हम जो भी कदम उठाएंगे वो क्वीन की नज़रों से बच नहीं पाएगा। इसीलिए हम केवल पैलेस मास्टर ने जो कहा है उसी को फॉलो कर सकते हैं और उसके करीब न जाने की कोशिश कर सकते हैं। जब तक कि हमारे साथ कोई प्रॉब्लम नहीं है हम उन्हें नहीं भड़काएंगे। साथ ही क्योंकि एम्प्रेस ने पहली बार में हमें मिटाने का ऑप्शन चूज नहीं किया, शायद वो हंटर गॉड पहले से लड़ना नहीं चाहती। आखिरकार एम्प्रेस ने उसे ढूंढ लिया था और वो पूरी तरीके से इसे मार सकती थी। फिर भी अगर एम्प्रेस ने नहीं मारा था तो ये भी एम्प्रेस को नाराज नहीं करना चाहते थे, लेकिन इसे पता नहीं था कि आखिरकार एम्प्रेस के इरादे हैं क्या। फिलहाल तो ये लोग इसका अंदाजा नहीं लगा पा रहे होते और इन्हें केवल एक ही पॉसिबिलिटी लग रही होती है कि एम्प्रेस की नज़रों में ये दोनों कोई भी खतरा नहीं है, इसलिए उन्हें मारना या ना मारना इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तभी ताई किंग की तरफ देखते हुए यू किंग तुरंत ही कहती है, पैलेस मास्टर के जेड ऑर्डर के कारण हमें ऐसा लगता है कि जैसे पैलेस मास्टर भी वियानत्यान स्टार में आ रहे हों, हमें बस खबर आने का इंतजार करने की जरूरत है। जो सुनकर ताई किंग तुरंत ही चावल में चोंच मारते हुए मुर्गी की तरह अपना से हिलाना शुरू कर देती है। वो यू किंग के एक्सप्लेनेशन से पूरी तरीके से एग्री थी। ताई किंग तुरंत ही कहती है तो क्या हमें उन्हें फॉलो करना चाहिए या नहीं? जो देखकर यू किंग तुरंत ही कहती है हमें जानबूझकर उनके पीछे जाने की कोई जरूरत नहीं, बस इसे एक आनंद के तौर पर मानो। क्या आपको खाना पसंद नहीं है? बियानतियान सिटी बहुत बड़ी है और यहाँ बहुत सारी स्वादिष्ट चीजें हैं। यू किंग जैसे ये कहती है ताई किंग तुरंत ही अपने होठों को चाटती है और चेहरे पे एक एक्साइटमेंट दिखाई देता है, बिल्कुल एक छोटी सी बच्ची की तरह। दूसरी तरफ यू किंग ताई किंग की तरफ देखती है तो अपना सिर हिलाती है कि बिल्कुल बच्चों जैसा बिहेवियर बनाए रखना ये अपने आप में एक मुश्किल काम है।
जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है और सीन जो यान का दिखाई देता है, जो देखकर जॉन कहता है अगर यहाँ पे कोई होता तो वो इन केक को जरूर पसंद करता। और जॉन के हाथ में एक अननोन स्टॉल से खरीदा हुआ चावल का राइस केक होता है जो थोड़ा सा सॉफ्ट और चिपचिपा था। और ऑब्वियसली खाने की एक डिजायर ऐसी चीज है जिसे छोड़ा नहीं जा सकता, इसलिए बियानतियान सिटी में जो कुछ भी स्वादिष्ट था जॉन सब कुछ ट्राई करना चाहता था। जिसके बाद जॉन दूसरे स्टॉल में पहुंचते हुए कहता है वास्तव में नूडल्स भी बहुत अच्छे हैं। और जॉन यहाँ नूडल्स की भी तारीफ कर रहा होता है अलग अलग टाइप के नूडल्स खाते हुए। दूसरी तरफ एम्प्रेस सीधा बैठकर जॉन को मुस्कुराते हुए देख रही थी। दूसरी तरफ उसके बगल में बिंगुन रैबिट के पास भी तरह तरह के खाने का ढेर होता है जो उसे पसंद आ रहा था। तभी एम्प्रेस तुरंत ही कहती ज्यादा पेट मत भरो, वहाँ पर एक ग्रिल बतख भी है जो आटे और खरबूजे लहसुन में लिपटी हुई काफी टेस्टी है। और ऐसा कहते हुए एम्प्रेस अपनी आईब्रो को थोड़ा ऊपर उठा लेती है। दूसरा जॉन जो कि वास्तव में स्वादिष्ट भोजनों का टेस्ट ले रहा होता है, तो दूसरा बिंगू रैबिट एकदम अलग होता है। उसने दर्जनों कटोरी सोयाबीन नूडल्स खा लिए होते हैं। ये भुक्कड़ भी है भाई। इसके अलावा जॉन ने पाया था कि यहाँ पे अलग अलग टाइप के जो नूडल्स हैं इन्हें बेचने वाले जो लोग हैं उनके पास कोई भी फाइटिंग कोई नहीं है, वो बिल्कुल मॉर्टल लोग हैं। जॉन ने पाया था बियानतियान सिटी में काफी सारे मॉर्टल लोग थे जिनके पास कल्टीवेशन की कोई भी टेक्निक्स नहीं थी <clears throat> और उनकी जनरेशन एकदम नॉर्मल लाइफ जी रही थी। दूसरी तरफ खाने से भरी हुई मेज को देखते हुए विंगुन रैबिट तो अपने चेहरे पे एक सेटिस्फाइड स्माइल दिखा रही होती है और एकदम स्माइल के साथ इन नूडल्स को खा रही होती है, जिसे देखकर इन नूडल्स को बेचने वाला जो शॉपकीपर होता है वो भी काफी हैरान होते हुए स्माइल करता है। जिसके बाद एम्प्रेस यहाँ पे उठने से पहले मेज पर सिल्वर कॉइन रख देती है। जहाँ तक जॉन ने भी ऐसी चीज नहीं देखी थी। ऐसा लग रहा था कि काफी लॉन्ग टाइम से जो यान ने भी करेंसी का यूज नहीं किया। जिसके बाद जॉन तुरंत कहता है वानतियान सिटी तो रात में भी काफी ज्यादा लाइवली है, यहाँ पे तो काफी सारे लोग हैं, मानो ये शहर में कभी रात होती ही ना हो। वानतियान सिटी में कल्टीवेटर्स मोर्टल लोगों के सहित लोगों का प्रवाह कंटिन्यू चलता रहता है और ऐसा लग रहा था कि ये चीजें अलग नहीं है। साथ ही बहुत कम ऐसे कल्टीवेटर हैं जो मोर्टल लोगों के खिलाफ एक्शन लेते हैं। जो देखे जॉन कहता है अनबिलीवेबल, उसे पता नहीं था कि बियानतियान सिटी इतनी ज्यादा शांतिपूर्ण कैसे है, लेकिन जब सब कुछ शांत हो गया होता है तो हर एक चीज जॉन की नजरों में होती है। ऐसा लग रहा था कि वास्तव में दुनिया इतनी शांत हो सकती है बिना किसी रक्तपात और फाइट और खून खराबे के, तो लाइफ कितनी ज्यादा इजी हो जाएगी। तभी एम्प्रेस तुरंत ही कहती है ये केवल इसलिए है क्योंकि तुम माउंटेन पर चढ़ चुके हो और तुमने आसमान को देखा है, इसीलिए तुम भूल चुके हो कि जमीन में भी लोग हैं। साथ ही एम्प्रेस की जो आवाज होती है एकदम सॉफ्ट होती है और जान के कानों में पहुंचती है। वो तुरंत ही कहती है सैकड़ों साल जो पलक झपकते हमारे और तुम्हारे बीच बीत चुके हैं, ये वास्तव में एक इमॉर्टल पर्सन की पूरी लाइफ टाइम है। लेकिन ना ही गॉड, ना ही मॉर्टल और ना ही इमॉर्टल दुनिया के कष्टों से मुक्त हैं। यहाँ तक कि नॉर्मल इमॉर्टल के कंपैरिजन में, मॉर्टल के कंपैरिजन में इमॉर्टल होना वास्तव में और भी ज़्यादा पेनफुल है, क्योंकि ऐसी लंबी यादें होती हैं जिन्हें आप जाने नहीं दे सकते और इन्हें भुलाना और भी ज़्यादा पेनफुल होता है। यहाँ पे जॉन चमकती लाइट वाले बियानतियान सिटी और क्वीन की यानी कि एम्प्रेस की बातों को सुन रहा होता है तो उसे अपने दिल की गहराई में हल्की सी शांति महसूस हो रही होती है। जिसके बाद जॉन तुरंत ही कहता है, चलो एक नाव लेते हैं। जॉन सिटी के अंदर एक छोटी सी रिवर के पास चला गया होता है, जहाँ पे पियानो की एक हल्की हल्की आवाज फैल रही होती है और वर्शिप लाइटिन पूरी तरीके से नदी पे चमक रही होती हैं, छोटे छोटे स्टार की तरह। तभी एम्प्रेस हल्के से सहलाती है और एक बोट के ओनर से बोट को रिवर में ले जाने के लिए कहती हैं और जॉन के साथ उस रिवर में आ जाती हैं। जिसके बाद एम्प्रेस तुरंत ही कहती है, मुझे अपने पति के साथ खेलने दो, ये सिर्फ इतना है कि मैंने लॉन्ग टाइम से आपको काफी मिस किया है, तो मैं थोड़ा सा अननोन फील कर रही हूँ, इसीलिए आप मुझ पर हंस नहीं सकते। दूसरी तरफ जो नाव चलाने वाला बंदा होता वो तो पूरी तरीके से ऐसा लग रहा होता जैसे किसी एक अजीब ही चीज में खो गया हो, तब तक जब तक कि उसे पियानो की आवाज नहीं आती। और अगले आधे महीने तक जो यानो एम्प्रेस लगभग पूरे ही वियांतियान सिटी को घूम रहे होते हैं। जहाँ तक विंगुन रैबिट की बात होती है तो ये थोड़ा मोटा ताजा हो गया होता है पहले के कंपैरिजन में, ये थोड़ा और प्यारा लग रहा होता है और इसका कारण ये था कि ये हमेशा चुप रहता था। साथ ही जॉन ने भी खाली टाइम पे इस टाइम का काफी अच्छा आनंद उठाया होता है। जिसके बाद जॉन तुरंत कहता है, जॉन टियान ट्रू रियलम में टैक्सू बर्ड के पास कितनी पावर है। और जॉन नदी के किनारे एक टी स्टॉल में बैठा हुआ होता है और यहाँ की हवा को महसूस करते हुए आराम से पूछ रहा होता है। तभी एम्प्रेस रिप्लाई करते हुए कहती है, लगभग सौ लोग। जो देख कर जॉन कहता है, क्या वो सभी लोग इमॉर्टल हैं? आखिरकार अगर ये सौ के सौ लोग इमॉर्टल है तो ये पहले से ही काफी खतरनाक टीम होगी। जो देखकर क्वीन कहती है, आपने पहले जो देखा है वो लोग इमॉर्टल नहीं थे, लेकिन उन्होंने जो आर्मर पहन रखा था उसे वाइट गॉड आर्मर कहा जाता है, जो उन्हें इमॉर्टल लेवल की पावर को प्राप्त करने और यूज करने की इजाजत देता है। इसीलिए उन्हें केवल एल्यूजनरी इमॉर्टल कहा जा सकता है या सेमी इमॉर्टल। और जुआन टियान ट्रू रियलम के इमॉर्टल लेवल के वॉरियर को मारने के बाद और उनके एसेंस को हासिल करने के बाद आप रियल इमॉर्टल पर ब्रेक थ्रू कर सकते हैं। जो सुनकर जॉन तुरंत ही भौहें चढ़ा लेता है, क्योंकि ऐसा कुछ था जिसके बारे में उसने कभी नहीं सोचा था। क्या वास्तव में व्हाइट गॉड आर्मर के अंदर इतनी खतरनाक स्ट्रेंथ हो सकती है? जॉन तुरंत ही कहता है, मुझे डर है, वे सबसे बड़ा खतरा है। जॉन क्या आंखें सिकुड़ी हुई होती है ऐसा लग रहा होता है। ताइक्सू वर्ल्ड का जो लेआउट है पहले से ही उसके दिमाग में प्रोसेस होना शुरू हो चुका होता है, क्योंकि उसने जॉन टियान ट्रू रियलम में एंटर कर लिया था। धीरे धीरे वो कब्जा करना शुरू कर चुका होता है सेनेक्सी वर्ल्ड के जो अदर वर्ल्ड्स थे। तभी एम्प्रेस कहती है, आप मुझे लगता है आपने कुछ देखा होगा, लेकिन ताइक्सू वर्ल्ड सेनेक्सी वर्ल्ड पर अटैक करेगा और निश्चित तौर पर जीतने की पूरी कोशिश करेगा। वो अपनी पूरी पावर के साथ बाहर निकलेंगे और वो इसके लिए अपनी पूरी कीमत भी लगाएंगे। ऐसा लगता है कि उनके पास अब कोई रास्ता नहीं। तभी जॉन कहता है, ताइक्सू और सेनेक्सी वर्ल्ड के बीच की फाइट में युआनर आपको क्या लगता है किस ग्रुप के जीतने की पॉसिबिलिटी ज्यादा है? जॉन यहाँ एम्प्रेस की तरफ देख रहा होता है। हालांकि ताइक्सू वर्ल्ड के बारे में जॉन को भी काफी सारी इन्फॉर्मेशन पता थी, फिर भी एक अदर पर्सन से इसके बारे में पूछना जो इसके बारे में अच्छी नॉलेज रखता है ये काफी अच्छा होगा। तभी जो क्वीन होती है वो तुरंत ही कहती है, ताइक्सू वर्ल्ड की जो स्टैक टेक्नोलॉजी है वो सेनेक्सी वर्ल्ड से काफी स्ट्रॉन्ग है, लेकिन आपको खुद को कम आंकने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ताइक्सू वर्ल्ड की जो रियल इमॉर्टल पावर है वो सेनेक्सी वर्ल्ड से बहुत कम है और रिसोर्सेज की प्रॉब्लम के कारण वो इसकी भरपाई के लिए केवल स्ट्राइक टेक्नोलॉजी को ही एडवांस लेवल पर ले जाकर इसका यूज कर सकते हैं। हालांकि मुझे सेनेक्सी वर्ल्ड की रियल फाउंडेशन के बारे में बहुत कुछ तो नहीं पता, लेकिन मुझे लगता है कि सेनेक्सी पर अटैक करने का जो ताइक्सू का एफर्ट है वो सेनेक्सी वर्ल्ड के रिच रिसोर्सेस और बैकग्राउंड के कारण ही होना चाहिए। लेकिन सोल्जर्स की कोई स्टेबल सिचुएशन नहीं होती और वाटर का कोई स्टेबल साइज नहीं होता। साथ ही कोई भी ऐसा नहीं कर सकता कि वो तुरंत ही किसी चीज़ का डिसीजन निकाल ले, यहाँ तक कि मैं भी नहीं। कोई यहाँ पे अपने थॉट जोयान को समझाती है और कोई रियल आंसर नहीं देती। और ये बात तो जॉन को भी पता थी कि इस तरीके की फाइट में कोई भी क्लियर आंसर तो नहीं दे पाएगा, लेकिन एम्प्रेस ने जॉन को समझाया था कि ताइक्सू वर्ल्ड अनबीटेबल बिल्कुल नहीं है, इसे भी हराया जा सकता है। हालांकि उनकी स्ट्राइक टेक्नोलॉजी काफी ज्यादा हाई लेवल पर पहुंच गई है, लेकिन उनके पास अभी भी रिसोर्सेज की कमी है और उन्हें अपनी बैटल पावर को बढ़ाने के लिए इस टेक्निक का यूज करना पड़ता है। लेकिन सेनेक्सी अलग है। हालांकि जॉन को इमॉर्टल लेवल के बारे में ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि सेनेक्सी वर्ल्ड में इमॉर्टल लेवल के वॉरियर कम होंगे। यहाँ तक कि कहा जा सकता है कि सेनेक्सी वर्ल्ड में जोयान की उम्मीद से ज्यादा पावरफुल लोग हों और इसे देखते हुए ये फाइट कोई कुचलने वाली नहीं है, बल्कि एक बराबरी की फाइट है और कौन जीतेगा और कौन हारेगा ये लगातार बदलती हुई फाइट पर ही डिपेंड कर सकता है। तभी यान कहता है मुझे यहाँ पे इमॉर्टल फॉरेस्ट के बारे में एक टूटी हुई इमेज और एक जेट स्लिप मिली है। योनर क्या तुम देखने में मदद कर सकती हो कि यह क्या है? जॉन फ्यूचर के बारे में टेंशन करने के बजाय प्रेजेंट टाइम को बेहतर करने के बारे में सोच रहा होता है, क्योंकि प्रेजेंट ही फ्यूचर की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है। तभी एम्प्रेस जॉन द्वारा मेज पर रखी गई टूटी इमेज और जेट स्लिप को देखती है तो काफी क्यूरियस दिखाई दे रही होती है, लेकिन ऐसा लग रहा होता है कि उसका कोई इंटरेस्ट इसमें ज्यादा नहीं था, वो केवल जो यान के लिए से देख रही है। जिसके बाद वो तुरंत ही कहती है तो डेमन लॉर्ड तियान हे द्वारा छोड़ा गया जेड स्लिप है, वो यहाँ पे कैसे आया? क्वीन काफी क्यूरियस हो रही होती है। तभी जॉन को तुरंत ही कहता है क्या आपको seven immortal god killer sword याद है? जो सुनकर क्वीन तुरंत ही अपना सिर हिलाती है। जॉन तुरंत ही कहता है मैंने इसके बदले में इसे लिया है। जो सुनकर एम्प्रेस को याद आता है कि जो यान ने इस चीज के लिए कीमत क्यों लगाई थी, वो वास्तव में इसे एक्सचेंज कराता था। तभी क्वीन तुरंत ही कहती है कि आपको पता है ये हजारों गुना ज्यादा कीमती है उस श्रॉड के कंपैरिजन में। जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है ये तो अपनी अपनी जरूरत पर डिपेंड करता है, शायद मैड गॉड श्रॉड टॉम के लिए वो श्रॉड इस चीज से लाखों गुना ज्यादा कीमती हो, हर किसी की जरूरत अलग अलग होती है। जॉन जैसे ये कहता है एम्प्रेस भी अपना सिर हिला देती है। जिसके बाद वो कहती है आपने जो कहा वो तो समझ में आता है, लेकिन क्या आप डेमन गॉड तियाने की खोज में जाना चाहते हैं और इमॉर्टल फॉरेस्ट जाने की स्ट्रेटजी बना रहे हैं? साथ ही एम्प्रेस जॉन की तरफ देख रही होती है, क्योंकि जहाँ तक इमॉर्टल फॉरेस्ट की बात है जॉन को इसके बारे में कोई जानकारी नहीं थी। उसने केवल एम्प्रेस से इसके बारे में सुना था कि वहाँ पे बहुत सारे मोटे लेवल के वॉरियर्स की डेथ हुई थी और वो एक फ्री स्पेस बन था। जॉन के पास अभी भी कोई अच्छी जानकारी या कोई परफेक्ट लोकेशन नहीं थी, लेकिन जब तक वो अच्छी ब्लेसिंग पा सकता है वो किसी भी प्लेस को चूज करेगा जाने के लिए। तभी एम्प्रेस जॉन की तरफ देखते हुए तुरंत ही कहती तो आप कब जाने की स्ट्रेटजी बना रहे हैं माय डियर हस्बैंड? जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है जितना जल्दी हो बेहतर होगा, मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं बचा है। साथ ही जॉन काफी सीरियस होता है और एम्प्रेस को अब जो यान के क्रेजी कल्टीवेशन का रीजन समझ में आता है कि एकदम पागल है कल्टीवेशन के लिए, इसलिए वो तुरंत ही खड़ी होकर अपना सेह लाती है। जबकि जॉन अभी बैठा हुआ चाय ही पी रहा था, जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है कि आप टेंशन में नहीं है और शक भरी नजरों के साथ क्वीन की तरफ देखता है। तभी क्वीन कहती है जब टाइम बर्बाद करने के लिए नहीं है तो फिर चलो चलते हैं। जो सुनकर जॉन एकदम चौंक गया होता कि क्या एम्प्रेस वास्तव में इतनी ज़्यादा डिसाइडिंग है और ऐसे डिसीजन लेती है अचानक ही। लेकिन क्योंकि एम्प्रेस ने बोला होता है जॉन भी हेल्पलेस तरीके से स्माइल करते हुए सिर खुजलाता है और तुरंत ही खड़ा हो गया होता है। हालांकि जब जॉन जाने ही वाला होता है कि तभी वो कई सारी फिगर से घिरा हुआ होता है और उन सभी ने रिस्पेक्टेडली अपनी अपनी मुट्ठियां थाम रखी होती हैं। साथ ही जोयान देख सकता था कि इन सभी लोगों में जियान जियांग यांग भी एक था, यहाँ तक कि यूचान भी होती है जिसकी आंखों में तो लाइटिंग बोल्ट झूल रहे होते हैं। इसे देखकर जॉन तुरंत ही सूखी खांसी लेता और दूसरी तरफ देखता है। तभी एम्प्रेस तुरंत ही कहती है इस जर्नी में तुम में से किसी को भी मेरे पीछे आने की जरूरत नहीं, ये जर्नी मैं सिर्फ मेरे पतिदेव के साथ करना जा-, करना चाहती हूँ, इसलिए तुम सब तब तक इंतजार कर सकते हो जब तक मेरे पास कोई अदर अरेंजमेंट ना हो। जैसे ही क्वीन ने यह कहा होता है और जियान जियांग यांग जब ये सुनता है तो वो थोड़ा सा भड़क गया होता है। वो तुरंत ही कहता है मेरे लिए एम्प्रेस के साथ जाना बेहतर होगा, आखिरकार हंटर गॉड पहले से एक कदम उठाने वाला है और अगर एम्प्रेस अकेले काम करती हैं तो वो निश्चित तौर पर एक्शन लेंगे। जियान जियांग यांग तुरंत ही टेंशन में आ गया होता है। जैसे ये लोग बात कर रहे होते हैं जॉन को पता चल रहा था कि आसपास के लोग अभी भी अंदर आ रहे हैं और बाहर जा रहे हैं, लेकिन उनकी तरफ देख तक नहीं रहे, जैसे कि वो लोग एकदम इनविजिबल हों और उन्हें कोई नहीं देख सकता। तभी एम्प्रेस जियान जियांग यांग की तरफ देखते हुए बिना किसी शक के कहती हैं, आप लोग तुरंत ही निर्वाणा इमॉर्टल पैलेस जाएं और फाइट की तैयारी करें, मुझे लगता है कि फाइट का टाइम अब क्लोज आ रहा है। और इतना कहने के बाद वो विंगुन रैबिट को थपथपाती है और विंगुन रैबिट बड़ा हो जाता है, जिस पर क्वीन क्रॉस लेग करके बैठ जाती है और जोयान की तरफ देखते हुए उसकी आंखें एकदम सॉफ्ट हो गई थी। हालांकि बाकी लोगों को देखते हुए तो उसकी बॉडी से एक एम्प्रेस का ऑरा सो होता था, लेकिन जोयान को देखते हुए बिल्कुल ये एक सॉफ्ट और प्यारी सी लड़की की तरह थी, जो देखकर जोयान भी विंगुन रैबिट पर क्रॉस लेग बैठ गया होता है। तभी क्वीन थोड़ा सा जोयान के क्लोज आ जाती है और क्वीन कितने क्लोज आने के कारण जोयान को हल्की सी गर्माहट महसूस हो रही होती है और इस सिचुएशन में शांत रहना वास्तव में काफी ज्यादा मुश्किल था। तभी जोयान अपने दिल के हिरण को रोकते हुए कहता है, क्या वास्तव में एम्प्रेस इतनी ज्यादा स्ट्रांग है कि इस वर्ल्ड में कोई भी उन्हें नहीं रोक सकता? दूसरी तरफ एम्प्रेस के बोलने के बाद हालांकि जियान जियांग यांग थोड़ा सा टेंशन में होता है, लेकिन वो बातें आगे कुछ नहीं रखता। वो केवल बिंगुन रैबिट को एम्प्रेस और जोयान को आसमान की तरफ ले जाते हुए देख सकता था। आखिरकार बियानतियान सिटी पर उड़ना रिस्ट्रिक्टेड था, जो कोई भी हवा में उड़ता उसे पनिशमेंट दी जाएगी, लेकिन यहाँ पे बिंगुन रैबिट को बिना किसी के रोके आसमान में उड़ते हुए देखा जा सकता था। यहाँ तक कि सिटी का मास्टर युआन लियांग, जिसके पास एल्यूजनरी रियलम की स्पिरिचुअल पावर होती है, जो डोमेन लेवल से काफी ज्यादा हाई लेवल पर थी, वो भी यहाँ पर आराम से क्वीन को जाता हुआ देख रहा होता है और कहता है कि एम्प्रेस चली गई, और वो रिस्पेक्टेडली उस डायरेक्शन पर प्रणाम करता है। दूसरी तरफ उसे ऐसा करता हुआ देखकर तो पूरे सिटी में हंगामा मच चुका होता है कि एक ऐसा पर्सन जो सिटी मास्टर को भी झुकने पर मजबूर कर दे, उसकी आइडेंटिटी तो काफी स्पेशल और स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए। जिसके बाद अचानक युआन लियान के मन में एक थॉट आता है और उसकी स्पिरिचुअल पावर अचानक ही उसे ढक लेती है और वो सभी की नजरों से गायब हो गया होता है। तभी एम्प्रेस की आवाज आती है, मैं अपने हस्बैंड के साथ ही बाहर जा रही हूँ और इस टाइम के दौरान मैं उसी के साथ रहना चाहती हूँ। जब एम्प्रेस से वो हस्बैंड वर्ड सुनता है तो युआन लियान अचानक ही चौंकते हुए जो यान की तरफ देखता है और घबरा गया होता है। वो तुरंत ही कहता है, ओह क्या ऐसा है। युआन लियान समझता है एम्प्रेस टेंशन फ्री हो सकती हैं, सब कुछ स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग ही हो रहा है। जिसके बाद युआन लियान रुकता है और जान उसे देखकर हेल्पलेस तरीके से स्माइल करता है। उसे लगा होता है कि ये बंदा उसे एम्प्रेस का लवर समझ रहा है। दूसरा बिंग रैबिट पूरी स्पीड के साथ दौड़ना कंटिन्यू रखता है और बियान सिटी छोड़ देता है और बिना किसी प्रॉब्लम के बियान स्टार को। ऐसा लग रहा था कि एम्प्रेस के साथ होने पर सभी रूल्स बेकार थे, इसीलिए भले ही यहाँ पे आते हुए सभी रूल्स को फॉलो किया हो, जाते हुए ये कोई भी रूल्स फॉलो नहीं कर रहे होते। तभी एम्प्रेस तुरंत ही कहती कि आपके मन में कुछ है माय डियर हस्बैंड। जॉन को दुखी और टेंशन में देखकर एम्प्रेस अचानक ही पूछती है, जो देखकर जॉन अचानक ही होश में आता है और एम्बेरस होकर हंसते हुए अपना सिर हिला देता है। इस टाइम पे बिंगू रैबिट भी यहाँ पे जॉन पे हंस रहा होता है, जैसे कि वो समझ गया हो कि जॉन की इंप्रेशन इतनी ज्यादा बदसूरत क्यों है। तभी जॉन तुरंत ही अपनी एम्बेरस को साइड में रखते हुए और कम करते हुए कहता है, आ युआनर हमें इमॉर्टल फॉरेस्ट में पहुंचने में कितना टाइम लगेगा? जो देख एम्प्रेस तुरंत ही कहती है, अगर हम पूरी स्पीड से चलते हैं तो वहां तक पहुंचने में कम से कम कुछ महीने लगेंगे। जो सुनकर जॉन तुरंत ही सिर हिलाता है और अपनी आंखें बंद कर लेता है। आखिरकार कुछ महीने केवल पलक झपकने के ही बराबर थे, यहाँ तक कि कुछ साल भी इसके कंपैरिजन में कुछ नहीं थे। हालांकि जुआन टियान टू रिलम का कंपैरिजन सेनेक्सी वर्ल्ड से नहीं किया जा सकता। आखिरकार जुआन टियान ट्रू वर्ल्ड सेनेक्सी से निकला हुआ एक मास्टरलेस वर्ल्ड है। हालांकि जब जुआन यहाँ पे आंख बंद करके कल्टीवेशन में जाना चाहता था, तभी जान को अपने कानों में हल्की सी झुंझुनाहट महसूस होती है और जॉन तुरंत ही अपने होंठ आंखें खोलता है। तभी जॉन देखता है एक उंगली से भी कम की डिस्टेंस होती है जो यान के होंठों के बीच। जॉन तुरंत ही पीछे की तरफ गिरता है, लेकिन एक सॉफ्ट बॉडी जॉन की बाहों में गिर गई होती है, जिसके बाद एम्प्रेस की आवाज आती है, काफी टाइम हो गया पति, मुझे लगता है कि मैं कुछ कर सकती हूँ। और ऐसा कहते हुए एम्प्रेस जॉन की बाहों में गिर गई होती है और जॉन के चेस्ट पे हल्का सा घेरा बना रही होती है। और यहाँ पे तो एम्प्रेस की बॉडी जॉन की बॉडी से कसकर चिपक गई होती है। जो देखकर जॉन तुरंत कहता है, युआनर अरे ये रैबिट भी यहाँ पर है, क्या आप इमॉर्टल फॉरेस्ट तक जाने के लिए इसी तरीके से रहने की स्ट्रेटजी बना रही है? मुझे लगता है कि ये ये जगह अच्छी नहीं। जॉन केवल यहाँ बचना चाहता था, लेकिन उसके पास अपनी बॉडी को कंट्रोल करने का कोई तरीका नहीं था। तभी क्वीन कहती है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। या तो एम्प्रेस भी और क्रूएल हो गई होती है। ऐसा लग रहा होता जियान को पीछे हटने का मौका देना ही नहीं चाहती, बल्कि इस टाइम पे तो उसके मन में जो है बस उसे वही चाहिए। जो देख के जॉन केवल अपनी आंखें बंद कर सकता था, क्योंकि अगर वो इस चीज का विरोध नहीं कर सकता तो बेचारा कर क्या सकता है। तभी एम्प्रेस तुरंत ही कहती है, हालांकि माय डियर हस्बैंड, आप कह रहे हैं कि आप नहीं चाहते, लेकिन मुझे लगता है कि आपकी बॉडी काफी ज्यादा ऑनेस्ट है और उसका जवाब कुछ और है। जॉन के कानों में जब एम्प्रेस की आवाज सुनाई देती है, जो देख के जॉन कहता है हाँ बस अपनी अपनी डिसरिस्पेक्ट खो, अपनी अपनी रिस्पेक्ट खो देते हैं यहाँ पे, है ना। जो देखकर क्वीन तुरंत ही कहती है, चिंता मत करो माय डियर हस्बैंड, मैंने अपने और तुम्हारे औरे को हाइड कर रखा है, कोई नहीं देख सकता कि हम क्या कर रहे हैं, तो बस टेंशन फ्री हो सकते हो तुम, और यहाँ आओ। जो सोचकर जॉन हेल्पलेस तरीके से स्माइल करते हुए कहता है, और ये रैबिट, इसका क्या? अब जब हालात यहाँ तक पहुंच गए थे तो जॉन केवल हालात और हेवन को ही इस चीज के लिए ब्लेम कर सकता था। जॉन केवल अपने दिल में यही कह सकता था कि जो भी हो रहा है होने दो, लेकिन ये लकीली अच्छी बात थी कि एम्प्रेस सेनेक्सी वर्ल्ड में नहीं जा सकती, इसीलिए इस मामले को यहाँ पे शांत किया जा सकता है, क्योंकि जॉन दिखावा कर सकता है। लेकिन अगर कालिन और यूनर को इसके बारे में पता होता तो शायद ये लड़कियां उसे जिंदा ही मार देती। तभी जॉन तुरंत कहता है, यूनर, योहानर, मुझे, मुझे अपनी बात तो कहने दो, मैं योहानेस नहीं हूँ, मैं योहानेस नहीं हूँ। हालांकि जॉन केवल बोल ही सकता था, इससे ज्यादा वो कुछ नहीं कर सकता था, क्योंकि इस टाइम तक जॉन की बॉडी के जो क्लॉथ थे वो गायब हो चुके होते हैं। और सेम यही हालत एम्प्रेस की होती है। एम्प्रेस की एकदम जेड व्हाइट बॉडी साइन हो रही होती है। वो तुरंत ही कहती है, डियर हस्बैंड, क्या तुम फिर से बकवास कर रहे हो? अब माहौल जब इस पॉइंट तक पहुंच गया है तो मुझे लगता है तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। मैं एक्सप्लेन ना कर रहा, मैं ना कर रहा एक्सप्लेन। एम्प्रेस की जो वॉइस होती है वो काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लग रही होती है। दूसरे में यहाँ पे भी जॉन सीधा ही लेट गया होता है, उसने अंदाजा लगा लिया होता कि चाहे वो कुछ भी हो या कुछ भी करे सब कुछ बेकार ही है। जोयान बस अपनी वाइफ्स को समझाने की और उन्हें मनाने के तरीके के बारे में ही सोच सकता था। दूसरी तरफ वाइड में जो विंगुन रैबिट होता है वो अब सीधी लाइन में आगे बढ़ना चाहिए था, लेकिन ये तो धचके खा खा के आगे बढ़ रहा होता है एकदम सांप की तरह। लेकिन इस टाइम पे बिंगुन रैबिट एकदम शांत दिख रहा होता है और कोई भी उपद्रव नहीं कर रहा होता या प्रॉब्लम क्रिएट नहीं कर रहा होता। और शायद ऐसा इसलिए था क्योंकि एम्प्रेस और योहानस ने अक्सर इस तरीके से काम किया था और बिंगुन रैबिट को इसकी आदत हो चुकी थी। दूसरी तरफ कई महीनों तक जो यान पलके तक नहीं झपका सका था, जिसके बाद वो तुरंत ही कहता है, युआनर क्या हम पहुंचने वाले हैं? जॉन की जो आवाज होती है वो काफी ज्यादा वीक होती है। दूसरी तरफ एम्प्रेस का जो चेहरा होता है हल्का सा रेड होता है। एम्प्रेस अभी भी शर्मा रही होती है और उसने एक मिस्ट शॉल अपने चारों तरफ लपेटी हुई होती है। साथ ही वो जॉन के साथ ही लेटी हुई होती है और तुरंत ही कहती है, माय डियर हस्बैंड, तुम कभी, तुम अभी भी काफी स्मार्ट हो। खुशी के मोमेंट हमेशा ही बहुत कम होते हैं, हम जल्द ही मॉर्टल फॉरेस्ट में पहुंच जाएंगे। और एम्प्रेस की जो आवाज होती है बिल्कुल चांदी की घंटी जैसी होती है, जबकि जॉन की आईज बिल्कुल एकदम शांत। वो यहाँ वाइट को देख रहा होता है। जॉन जानता था कि यहाँ तक पहुंचने से पहले वो किस दौर से गुजरा है। हालांकि ये तो जो यान के लिए एक पनिशमेंट और एक्साइटमेंट दोनों का ही माहौल था।
लेकिन यहाँ पे जॉन थोड़ा सा शांत दिखाई देता है और वो तुरंत ही कहता है, योनर मुझे कुछ कहना है। और जॉन अपनी बॉडी को कंट्रोल करता है और उदास चेहरे के साथ अपने कपड़े धीरे धीरे पहनता है। तभी जो कोई एम्प्रेस होती है वो तुरंत ही कहती है, आपकी किसी भी रिक्वेस्ट के लिए मैं एग्री रहूंगी, चाहे वो कुछ भी हो, मैं उसे जरूर फॉलो करूंगी और आपको सेटिस्फाइड करूंगी। क्या आपको लगता है कि यह काफ़ी नहीं था? और ऐसा कहते हुए एम्प्रेस जॉन को छेड़ते हुए स्माइल करती है। तभी जॉन अपना सिर हिलाते हुए कहता है, नहीं, ये मामला नहीं है, मैं चाहता हूँ कि बस आप इस बात को मेरे लिए छिपा कर रखें। जॉन की आवाज़ काफ़ी धीमी होती है, जैसे कि किसी बच्चे ने मिस्टेक कर दी हो। जो देख एम्प्रेस तुरंत ही कहती है, आप किस बात से डरते हैं? मुझे लगता है कि सेनेक्सी वर्ल्ड में आपकी काफ़ी सारी वाइब्स होंगी, लेकिन सेनेक्सी वर्ल्ड सेनेक्सी वर्ल्ड है, जबकि जुआन टियान ट्रूलियम जुआन टियान ट्रूलियम, इसलिए चिंता मत करो, इसके लिए मैं जिम्मेदार हूँ। और ऐसा कहते हुए एम्प्रेस जॉन के कंधे को थपथपाती है, जैसे उसे डर हो कि कहीं इस टाइम पे जॉन रो ना दे। साथ ही किसी अननोन रीजन से उसे ऐसा लग रहा होता है कि जैसे जॉन इस टाइम पे सच में और भी ज्यादा ब्यूटीफुल हो गया है, इसलिए वो तुरंत ही कहती मुझे माफ करिए। और एम्प्रेस अचानक इसे नीचे कर लेती, जैसे उसे लग रहा हो कि उसने कुछ ऐसा कर दिया जो उसे नहीं करना चाहिए था। वो तुरंत ही कहती है, मैं नहीं चाहती थी, लेकिन आप बहुत प्यारे थे, मैं कुछ नहीं कर सकी, ये सब मेरी गलती है, लेकिन आप सच में बहुत प्यारे हैं। जो सुनकर जॉन एकदम चुप रहता है, लेकिन अगले ही पल फिर से क्वीन जियान के क्लोज आती है। जॉन की तो पूरी बॉडी में लाइटिंग स्ट्राइक फैल गई होती है, जैसे कि बॉडी सुन्न हो गई हो। जो देखे जॉन तुरंत ही कहता है, योहानिस की वाइफ्स वास्तव में खतरनाक हैं, ये तो लोगों को जिंदा बेच देंगी। जॉन के दिल में तगड़ा झटका लगा हुआ होता है। उसने सोचा था कि एम्प्रेस और क्वीन अलग हैं, लेकिन जॉन ने कभी भी नहीं सोचा था कि एम्प्रेस जो दिखती है वो अलग है और जो वो छिपाती है वो अलग है। हालांकि जॉन यहाँ पे अभी भी डर रहा था कि कहीं माहौल फिर ना बिगड़ जाए कि लकीली वाइट का सीन बदलने लगता है और अंधेरा गायब हो जाता है और कलरफुल इमेजेस दिखाई देने लगती हैं और एक शांत झील में भंवर की तरह आसपास की वाइड बदल गई होती है। बिंगिन रैबिट की भी स्पीड धीमी हो गई होती है और जॉन ने पाया था कि उसके चारों तरफ काफी सारी फिगर थी जो सभी मॉर्टल फॉरेस्ट की तरफ जा रही होती है। जो देखकर जॉन कहता है, ओह क्या ये जगह इतनी ज्यादा लाइव। जॉन काफी हैरान होता है। जो देखकर क्वीन कहती है, बिल्कुल नहीं, ये तो मैं ही हूँ जिसने डेमन लॉर्ड तियाने के बारे में इंफॉर्मेशन फैलाई है। ऐसा कहते हुए स्माइल करते हुए जान की तरफ देख रही होती है। जो सुनकर तो जान एकदम कंफ्यूज हो गया होता है कि ये लड़की है या लड़ाई की की, ये कब क्या कर देगी किसी को कुछ नहीं पता। क्या इसने जाने अनजाने में जान के लिए कंपटीशन नहीं बढ़ा दिया था, जो काम आराम से हो सकता था। तभी एम्प्रेस कहती कि आपको याद है कि मैंने आपको बताया था कि इमॉर्टल फॉरेस्ट में गार्डियन बीस्ट सबसे बड़ा खतरा नहीं है। जैसे एम्प्रेस बोलती है जॉन तुरंत ही सिर घुमाकर उसे हैरानगी से देखता है। तभी इतने कम टाइम के अंदर क्वीन फिर से अपने कपड़ों को पहनकर एकदम परफेक्ट हो गई होती है। उसे देखकर ऐसा लग रहा होता है मानो कुछ भी नहीं हुआ। तभी जॉन कहता है क्या इमॉर्टल फॉरेस्ट के अंदर इन बीस्टों से ज्यादा स्ट्रॉन्ग भी कोई है? जो सुनकर एम्प्रेस तुरंत ही सिर हिलाती है और इसके बाद तुरंत ही कहती है इमॉर्टल फॉरेस्ट में गार्डियन बीस्ट के अलावा इसमें निहित यानी इसके अंदर एक मिस्टीरियस रूल्स भी है जो वास्तव में काफी ज्यादा चैलेंजिंग है। जो देख के जॉन तुरंत ही कहता है मिस्टीरियस रू-, मिस्टीरियस रूल्स, जो देखकर क्वीन तुरंत ही कहती है हाँ इमॉर्टल फॉरेस्ट में काफी सारे इमॉर्टल वॉरियर्स की डेथ हुई थी, जिससे ये एक अनोखा प्लेस बन गया और ये प्लेस इन इमॉर्टल वॉरियर्स के डिजायर को फॉलो करता है। हालांकि अगर आप इसमें एंटर करते हैं तो आप सीधे तौर पर डिस्ट्रॉय नहीं होंगे, लेकिन अगर आप एक बार मिस्टीरियस रूल को टच कर लेते हैं तो रूल यही है कि अगर आप रहना चाहते हैं तो जब तक कि आप बहुत ज़्यादा पावरफुल ना हो आप मारे जाएंगे। जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है तो क्या युआनर रूल्स को जानती है कि यह रूल्स है क्या? जो देखकर एम्प्रेस तुरंत ही कहती है मैं कुछ जानती हूँ, जैसे कि किसी भी पौधे पर खून नहीं छिड़कना। जो सुनकर जॉन तुरंत ही भौहें उठा लेता है कि ऐसे अजीब नियम। जॉन तुरंत ही कहता है कि आप रूल्स को टच करते ही तुरंत ही डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। इसे सुनकर तो जॉन ना हंस सकता था ना रो सकता था। हालांकि उसने काफी सारे डेथ रूल्स का सामना किया था, लेकिन इस तरीके के अजीब रूल को उसने पहली बार देखा था। तभी क्वीन कहती है सच नहीं है, क्योंकि रूल्स के वॉयलेट होने से पहले जब तक आप उसे उकसाने की हिम्मत नहीं करते, इमॉर्टल सेवेरी आसानी से आप पर अटैक नहीं करेगी। लेकिन एक बार रूल्स को वॉयलेट करने पर आप इमॉर्टल सेवेज सेवरेज क्या नाम है इसका, इमॉर्टल सेवेजरी का टारगेट बन जाएंगे, जो मिलकर आपको अपने टारगेट के तौर पर ढूंढ कर मारेंगे। तभी जॉन कहता है कि ऐसे काफी सारे रूल्स हैं। जॉन जैसे एम्प्रेस से पूछता है तो एम्प्रेस अपना सिर हिला देती है और तुरंत ही कहती है जहां तक मुझे पता है और भी बहुत कुछ है, इतना कुछ कि आप इसे बता भी नहीं सकते। आप गा नहीं सकते, आप गाली नहीं दे सकते, आप किसी भी पर्सन को उसके असली नाम से नहीं बुला सकते, आप कहीं भी सूसू नहीं कर सकते। जो सुनकर जॉन फूट फूट का इस्तेमाल करता है कि क्या ये नियम कुछ ज़्यादा ही अजीब नहीं है। आखिरकार आप गा नहीं सकते, गाली नहीं दे सकते, ये तो ठीक था, फिर भी आप सुसु नहीं कर सकते, ये कैसा रूल है? जो देखकर क्वीन कहती है क्योंकि इमॉर्टल फॉरेस्ट इमॉर्टल वॉरियर्स के डिजायर के साथ क्रिएट हुआ है, इसीलिए ये रियल रूल्स भी उनकी बची हुई सोल के रूल है। और जो रूल मैंने आपको बताया वो केवल इसका एक पार्ट है, ये कंप्लीट रूल नहीं है। और अगर कंफर्म होकर कहूँ तो ये केवल एक पार्ट है, अभी भी और काफ़ी सारे रूल है। जहाँ तक लिस्ट की बात है तो आप इसमें देख सकते हैं। और ऐसा कहने के बाद क्वीन जॉन को एक जेट स्लिप दे देती है, जिसमें वास्तव में सभी प्रकार के अजीब अजीब रूल्स लिखे होते हैं, जिन्हें देखकर तो जियान हैरान रह गया होता है। हालांकि जॉन टेन ट्रू रियलम में हर कोई जानता था कि मॉर्टल फॉरेस्ट काफी ज्यादा अजीब है, लेकिन इसके अंदर काफी सारा लक भी है, इसीलिए हर कोई इसे ट्राई करने के लिए आना चाहता था। और मोस्ट ऑफ लोग जो यहाँ पे आते थे वो वास्तव में या तो इमॉर्टल थे या फिर फाइटिंग गॉड। लेकिन जैसे जैसे टाइम बीतता गया तो ऐसे भी कुछ इमॉर्टल होते हैं जिन्हें रूल्स के कारण मिटा दिया गया होता है। और इन इमॉर्टल्स की नई डिजायर यहाँ पे अपेयर हुई थी, उन्होंने नए रूल्स यहाँ पर रखे थे। और क्वीन का यहाँ पे इन लोगों को यहाँ पे बुलाने का मोटिव भी यही था कि ये लोग भी मारे जाएंगे। क्वीन तुरंत ही कहती चलो इन्हें मारते हुए देखकर या रॉयल रूल्स को वायलेट करते हुए देखकर हम ये जान सकते हैं कि अभी भी ऐसे और कौन से रूल हैं जो हमें नहीं पता। एम्प्रेस जैसे ये कहती जॉन ये सुनने के बाद ही एम्प्रेस के रियल थॉट को समझता है। जॉन सच में यही सोचता था कि एम्प्रेस काफी सॉफ्ट और काइंड दिखती है, लेकिन उसे सच में नहीं पता था कि वो लोगों के साथ लालच का यूज करके हेरा फेरा कर हेरा फेरी कर सकती है। तभी एम्प्रेस तुरंत ही कहती कि आपको सभी रूल्स याद हो गए। जो देखकर जॉन तुरंत ही अपना से हिला देता है। जो देखकर एम्प्रेस तुरंत ही कहती है ठीक है तो फिर चलो चलते हैं। और इतना कहने के बाद बिंगयून रैबिट सामने के कलरफुल वाइट के अंदर उन दोनों लोगों को लेकर उड़ जाता है। जॉन बाकी लोगों के इंटर होने के बाद अभी भी बिखरे हुए लोग चारों तरफ से आ रहे होते हैं। हालांकि वो तुरंत ही इंटर नहीं कर पाते, लेकिन एक पल झिझकने के बाद वो अपने दांत पीस कर आखिरकार इंटर हो जाते हैं। आखिरकार कल्टीवेशन का जो पाथ था वो काफ़ी हार्ड था और केवल स्ट्रांग लोग ही और ब्रेव लोग ही आगे बढ़ सकते थे। सबके मोटिव, टारगेट और रीजन्स अलग-अलग हो सकते थे, लेकिन उन सभी के पास एक हार्ट होता है जो अगर नहीं डरता तो आप नॉर्मल लोगों से अलग बन सकते हैं। तभी अब एक आवाज़ आती है, हमें क्या करना चाहिए, क्या हमें उन्हें फॉलो करना चाहिए या नहीं। और कुछ देर बाद दो ब्यूटीफुल लड़कियां पेयर होती हैं जो दोनों एक दूसरे को देख रही होती हैं। तभी यू किंग तुरंत ही कहती है, पिछली बार तो मैं लगभग इसके अंदर मर ही गई थी और इस बार तो हम किसी भी चीज़ के लिए तैयार नहीं हैं। अगर हम इसमें एंटर होंगे तो हम निश्चित तौर पर मारे जाएंगे। यहाँ पे ये लोग काफ़ी ज़्यादा थॉटफुल लग रही होती हैं। ऐसा लग रहा था कि वो एक बार इमॉर्टल फॉरेस्ट में एंटर कर चुकी थी, इसीलिए वो इसके अंदर जो खतरे थे उन्हें अच्छे से जानती थी। तभी ताई किंग तुरंत ही कहती, तो क्या हमें यहाँ इंतजार करना चाहिए? हालांकि ताई किंग ने कभी भी इमॉर्टल फॉरेस्ट पर एंटर नहीं किया था, लेकिन वो इस तरीके के रिस्ट्रिक्टेड प्लेस के बारे में काफी बार सुन चुकी थी। हालांकि एम्परर इमॉर्टल लेवल के फिफ्थ स्टेप का पर्सन बिना किसी बैरियर के कहीं पे भी ट्रेवल करने में कैपेबल हो सकता है, लेकिन इस इमॉर्टल फॉरेस्ट में नहीं। तो चलो गाइस, इसी के साथ अब ये एपिसोड यहीं एंड करेंगे। नेक्स्ट एपिसोड में हम देखेंगे कि ऐसे कौन-कौन से रूल्स हैं जिन्हें जो यान तोड़ता है, क्योंकि जान तो रूल ही तोड़ता है। तो bye bye three family, good afternoon. मुझे लगता है कि ये वीडियो तुम लोग को मज़ा आया होगा। हाँ भाई, इसमें नहीं आया होगा तो फिर किसी में नहीं आ पाएगा। तो बाय बाय।